बिस्मिल्ला हिर्वाहमान इर्वाहीम, असलाम अलेकुम, मिसिस सईदुनिस साव, असिस्टन प्रोफेर्सर उर्दू, गौर्मेंट ग्रेजुएट कॉलेज फ़विमें, सेटलाइट टाउन भावलपूर हमारा सब्जेक्ट है बेसिक हेल्थ हवेरनेस, और इसमें हम दो सेशन आज पढ़ेंगे, सेशन 12 और 13 12 एक्चुली हम पिछले लेक्चर में शुरू कर चुके हैं, जिसमें हमने देखा था कि कम्यूनिकेबल डिजीजिस क्या होती है आज हम उसका अगला हिस्सा पढ़ेंगे कि कम्यूनिकेबल डिजीजिस कौन कौन सी हैं, और इन से प्रिवेंशन या कंट्रोल कैसे हासिल किया जा सकता है, कैसे बचाओ किया जा सकता है, या इहतियाती तदाबीर जो हैं, वो क्या क्या हो सकती है स्टूडेंट्स आगे बढ़ने से पहले हम लोग रिवियन करेंगे अपने पिछले लेक्चर की ताके हम रिकॉल कर सकें अपने माइन में के कम्यूनिकेबल डिजीजिस क्या हैं, तो कम्यूनिकेबल डिजीजिस जिने मुतदी बिमारियां या छूत की बिमारियां भी कहा उसका थूक है, वो नाक से निकलने वाला माद है, वो उसका बलड है, उससे भी वो आगे मुन्तकिल हो सकती है, वो उस सर्फेस से भी मुन्तकिल हो सकती है, जहां मतासरा शक्स खड़ा हो और उसके थूक के जर्रात वगरा गिरे हो, या जो जिस किसम के भी बिमारी है, उसक कुछ मवाद उस पे लग गया हो उस जगा पे तो उसको टच करने से भी वो बिमारी आगे फैलेगी मैंने कल भी आपको मिसाल दी थी कि कोरोना जो है उसके हवाले से आप देख लें कि हम कहते हैं जी छींकने से खांसने से जो ठूक के पार्टिकल्स निकल रहे होते हैं उनके साथ यह बिमारी फैलती है या फैल सकती है तो यह वो बिमारिया होती है कि जो परसन टू परसन और लिए आपको तरीका बता दिया इस तरह से पैलेंगी या फिर वो प्यैट ऐंइमल्स हों wild animals हों उनको touch करने से फैल सकती है और तीसरी चीज़ ये है कि food के जरीए, पानी के जरीए, हवा के फिजा के जरीए वो फैल सकती हैं तो ये वो बिमारिया हैं जिन से हमने और खास उते insect bite के जरीए भी फैल सकती हैं जैसे पिछले कुछ सालों में हमने डेंगी को देखा, बिमारी को उससे पहले जो था वो मलेरिया और हैजा, मकी से और मच्छर से इस तरह से ये फैलते वे हमारे सामने होती थी symptoms भी और हम प्रेकाशनी मज़स भी इख्तियार करते थे कोड़े के डेर ना हो, पानी कठा ना हो तो ये वो सारी बिमारिया हैं जो किसी वाइरस से या बैक्टीरिया से फैलेंगी और हम इने कहेंगे communicable diseases और मैंने वहाँ आपको अलग करके उस लेक्चर में दो टाइप्स बता दी थी कि communicable diseases जो हैं उनके transmit होने के दो तरीके हैं direct और indirect डारेक्ट में आगए person to person और दूसरा droplet spread यानी जो थूप के जरा जरा निकलते हैं और indirect में हमने उसमें पढ़ा था ये फिजा के जरीए, खुराक के जरीए, जानवरों के जरीए तो ये सारी चीज़ें indirect में आ जाती हैं indirect transmit में आज जो हमने पढ़ना है वो है इसी का दूसरा हिस्सा तो आईए चलते हैं अपने lecture की तरफ आज हम डीटेल से पढ़ने वाले हैं communicable diseases को के कौन कौन सी बिमारिया हैं कैसे फैलती हैं, परिकाशनी मयज क्या हो सकते हैं, मेडिसन क्या ली जा सकती है तो पहले हम ये देख लेते हैं कि इनकी types कितनी होती हैं तो communicable diseases दो types की होती हैं, दो तरा की होती हैं एक है common communicable diseases जो आम तोर पे फैलती हैं वायरस से बेक्टिरिया से, दूसरी है dermal, जिल्द के जरीए इस तरह से जो बिमारिया फैलेंगी उनको हम पर अगले lecture में पढ़ेंगे, आज हम इसी तक मेहदूद रहतने हैं कि common communicable diseases कौन कौन सी हैं जी, इन में पहली बिमारी है, ट्यूगर क्लॉसेज, जिसको आम तरपे हम TB भी कहते हैं, तपे दिक भी कहा जाता है, या आपने फस्तियर में लफ़ पढ़ा था, जब हमने एक अफसाना पढ़ा था, वहां चराग कीलो, और मैंने डीटेल से क्लास में आपको समझाया भी ह होगा, कि TB भी कहते हैं, तपे दिक भी कहते हैं, आम जबान में इसको बड़ा बुखार भी कहा जाता है, फिर मैंने उसको सिम्टम्स भी वाज़े की होंगी, कि बाद असर बुखार का या थकावट का ज्यादा होना, हलकी हलकी खांसी, या दुपहर को भी हलका सा बुखार हो लेकिन वो सिर्फ जिसम गर्म की हद तक मैं दूदो, तो यहां आप डिटेल से उसको देख लेते हैं, कि बेक्टीरिया से यह बिमारी फैलेगी, अच्छा यहां आपने यह याद रखना है, कि हम जो बिमारिया यह पढ़ेंगे ना, इनमें से कुछ बेक्टीरिया से फै माइको बेक्टीरियम ट्यूबर क्लॉसेज, बिमारी अटेक कहां करती है, तो लंग्स के उपर, फैपड़ों के उपर इसका असर होता है, फैलती कैसे है, तो यह खांसी के जरीए और च्छींक के जरीए, कि मतासरा शख्स जो है, अगर आप उसके सामने हों, वो खांसे या च्छींके, तो यह जो बैक्टीरिया है, यह खुदाना खास्ता एक सेथ मंद शक्स तक मुंत्किल हो सकते हैं, हाँ, यह अलग बात है, कि फौरी फौरी बिमारी जो है, असर अंदाज ना हो, कि उस शक्स की अम्यूनिटी जो है, वो ज्यादा हो, लेकिन जैसे ही उसमें व बता दीं कि हलका बुकार है, हलकी खांसी है, जिसको हमाम तरफे ठसका कहते हैं, एक या दो दफा बेखत्यार खांसी का आना, और इसके लावा सांस में थोड़ा बहुत दिक्क्त होना, लेकिन बाकाइदा जो डाइगनोस करते हैं, बलड टेस्ट लिये जाते हैं, इसके ल इनिटोरियम्स में लोगों को रखा जाता था कि चले आबो हवा थोड़ा तबदील हो जाए, और जो जैनरल मेडिसन्स होती थी, वो दी जाती थी, और बहुत मुमकिन, मुश्किल था क्योर होना, उसके बाद जो था वो बाकाइदा कोर्स की सुरत में मेडिसन्स दी जाने बेहतर हो जाता है, लेकिन फुली क्योर नहीं होता, तो मेडिसन्स ही इसका इलाज है, बेसिकली, प्रिकाशनी वायज में यह है कि ऐसा पेशन्ट जो है, उसके सामने आप ना बैटें, उसके थूक से, उसके बलगम से, उसके पीए हुए पानी से, यानि जो जो के हवा के जरीए, फिजा के जरीए भी बिमारियां फैलती है, तो जिस जगा पे वो मरीज खांस राय लेटा हुआ है, उस एरिये में कम से कम जाया जाए या अपने नूँ और ना को कवर करके जाया जाए, यह ज्यादा बेटर है, तो यह पहली बिमारी थी, जो हमने इस सि इसले में पड़ी, के कम्यूनिकेबल डिजीजेज जो एक से दूसरे को हो जाती है, उनमें से पहली है, ट्यूबर क्लॉसिस, टीबी, फिफडों से रिलेटेड बिमारी है यह, आपने क्या करना है, आपने बेक्टीरिया, उनका नाम, कहां आटेक करती है, यह बिमारी है, इसलिए पॉइंट्स बताएं, कि यह सारे आपके शॉर्ट क्वेस्टन्स हो सकते हैं, और अव्यसली जब लॉंग क्वेस्टन या नोट आएगा, तो आपने इसको पूरे का पुरा लिखना होगा, यह है दूसरी बिमारी, पोलियो, आपने देखा होगा, कुछ बच्चों को, बड़ों को भी एवन, कि वो लंगडा के चलते हैं, एक पाउं जो है, उसके ओपर उनके ग्रिप नहीं होती, या हाथ के ओपर नहीं होती, या हाथ और पाउं की ग्रोथ थोड़ा कम होती है, या वो बहुत पतले, सुकड़े हुए महसूस हो रहे होते हैं, तो यह वही तो यह वाइरल डिजीज है और यह पोलियो वाइरस से फैलती है, ठीक है, यह फरक आपने जहन में रखना है, यह अटेक कहां करती है, यह नर्वस के ओपर अटेक करती है, आसाब को जो है, वो डेमिज करती है, और यही वजा है कि जब आसाब को डेमिज करती है, टांग य प्रसन टू परसन और खास्त और पे कॉंटेक्ट अगर हो जाए उसकी इंफेक्टेड मुकस से कोई भी बिमारी यह आप जहने में रखें कि जो परसन टू परसन प्रसन फैलने वाली बिमारी है वह हमेशा सेक्रीशन से पहलेगी वो नाक का बलगम हो मवाद हो वो गले से आन पहलती है और इसका बेस्ट ट्रीटमेंट यही है कि बरवक्त वैक्सिनेशन करवा ली जाए तो जो कोई भी शक्स है वो इससे महफूज रह सकता है नेक्स है जी डेंगी जिसको हम पिछले कई सालों से बरदाश्ट कर रहे हैं यह भी वाइरस से फैलती है बिमारी कैसे फैलेगी थ्रू दा बाइट ओफ एन इंफेक्टिड मॉस्किटो वो मच्छर जो इससे इंफेक्टिड होगा उससे यह फैलेगी और इंफेक्टिड क् है तो यह तरीका है इस बिमारी के फैलने का इसकी सिंटम्स क्या है नाजिया यह यानि मतली फील होती है पेशंट पो व्रटिंग होना शुरू जाती है जोडों में बाड़ी में दर्द शुरू हो जाता Beispiel स्विर दर्द और बाज बादी पर रेश्ग धास है बाज सुर्ख बड़ी स्वीर कंडिशन अख्तियार कर लेता है तो उस पेशन्ट के जो प्लेट लेट्स हैं वो काफियत तक गिर जाते हैं और ये रिस्की कंडिशन होती है ट्रीटमेंट क्या है? कि स्पेसिफिक मेडिसन कोई नहीं है इसके लिए सिर्फ ये है कि जैसे बुखार है तो हम आम तरफे क्या करते हैं? हम पेरस्टामोल ले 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 लेते हैं आइवोप्रूफिन ले ले लेते हैं तो इससे मना किया गया है कि डैंगी पेशन्ट को ये मेडिसन्स यूज नहीं करनी चाहिए और दूसरी बात ये भी हमारे हाँ एक रिवाज ही है कि हम स्प्रीन डिस्प्रीन वारा यूज कर लेते हैं तो डैंगी पेशन्ट को इनसे भी अवाइड करना चाहिए क्योंकि मैंने अभी आपको ये अलामत बताई है कि बाज अकाद जो रैशिस बनते हैं उनकी बाड़ी के उपर पेशन्ट के वो जो बारी कपिलरीज होती है उनके रप्चर होने से बनते हैं और इस्प्रीन जो है वो आम तरफे खून को पतला करने के काम आती है खुदाना खासता अगर डेंगी पेशन्ट जो है वो इस तरह की कोई मैडिसन यूज कर लेता है तो वो उसके लिए हामफुल साबित होती है प्रिवेंशन यही है कि आप अपने आपको मच्छरों के काटने से बचाएं पहली बात तो यही है दूसी बात यही है कि जैसे ही खुदाना करे अलामाद जाहिर हों तो अभी अप्तदाई अलामाद की बेस पे जो मैडिसन बनती है उनसे इसको फैलने से बढ़ने से इसकी शिदद को रोकना चाहिए जी एक और बिमारी जिसको हम इन दिनों में फेस कर रहे हैं वो है कोरोना यह भी वाइरस से फैलती है और कफ और स्नीज से खांसी और छींक के जरिये फैलती है मकस्द वही है कि जो ड्रॉपलेट्स हैं जो पार्टिकल्स हैं थूके जर्रात हैं या च्छींक आने की सुरत में नाक या मूँ से निकलने वाला जो पानी के जर्रे या मवाद है वो दूसरे शक्स तक ना पहुंचे वरना यह बिमारी पहलेगी और इसलिए आप देख रहे हैं कि हम लोग मास्क यूज करते हैं वो अपने नाक या मूँ को कवर करके रखते हैं सिम्टम्स इसकी क्या है इसमें भी बुखार होता है ड्राय कफ खुश्क खांसी होती है इस पेशन्ट में खांसी के साथ बलगम नहीं होता आगे जाके हम फ्लू पढ़ेंगे तो आपको इन दोनों सिम्टम्स में जो थोड़ा बाद चेंज है वो समझ में आ जाएगा के खुश्क खांसी होगी, हैडेक होगा, सर दर्द करेगा, बॉड़ी पेंज होगे, कुछ को डाइरिया भी हो जाता है यानि साथ उनका स्टमक भी अफसेट हो जाता है तो ये सिम्टम्स हैं इनकी, प्रिवेंशन इसकी क्या है कि वाश हैंड और यूज सैनिटाइजर, कि या तो पानी अवेलेबल है, जैसे रहम दोईला हमारे मुलक में तो एजिली अवेलेबल है, तो हमें अपने हाथ दोने चाहिएं गाहे बगाहे, और अगर ऐसा नहीं है जिस जगह पे आप हो पानी अवेलेबल ना हो या वो मुमालिक जहां पे पानी अवेलेबल नहीं है इसली शॉर्टेज होती है, तो वहां पे वो सैनिटाइजर यूज करें, अपने हाथों को साफ करने के लिए, इसके लावा मास्क पहनें और जो पेशन्ट है उससे दूर रहें, आपने देखा होगा कि पर टी वी पे जो मुटलिफ हैर्ज आतने हैं, उनमें हमें यह समझाया जाता है कि हम 6 फट के फासले पर सॉते रहे ही, क्लासिश में आप लोग dzięki हो पें आप लिए होती हैं, हम आपको फासले पर बिढ़ताएं, मास्क लगवाये रखते हैं, तो ये सारी इत्यातित दाबीर हैं और बेतरीन तरीका यही है कि वैक्सिनेशन करवाई जाए जितनी जल्दी मुम्किन हो फिलहाल इसकी दो डोजिज लग रहे हैं वक्फे के साथ मुखलिक किसम की वैक्सिनेशन हैं तो फिल फॉर्ड वैक्सिनेशन की तरफ जाना चाहिए ताके हमारे अंदर वो तमाम चीजें पैदा हो सकें जो बिमारी की सूरत में मकाबला कर सकें हमारा जिसम जो है बिमारी का मकाबला करने के काबिल हो तो कोरोना बेस्ट एत्यात दूर रहें फेशन्ट से उसकी च्छींक और खांसी से बचें और अपने मुझ को अपने होएं या सैनिटाइज करें और वेक्सिनेशन करवाएं आज हमने कॉमन कम्यूनिकेबल डिजीजिस में जो बिमारियों पढ़नी थी उनमें से ये लास्ट है फ्लू जिसको इन्फलोइंजा भी कहते हैं ये भी वाइरस से फैलता है फ्रॉम काफ एंट सी नीज फ्रॉम पर जाता है और में सोर्स जो है वो सेक्रीशन है जो खासी या छींग के जरीए मंत्किल होती है तो यह वी किसी भी मतासरा शख्सके खासने से या चींगने से दूसरे शक्षिक को लगती है अटेक कहा होता है इस भीमारी का रैसपारेटी सिस्टम पर निजामे तनफूस जो है सांस लेने का निजाम जो है वो मुतासर होता है इसे इतदाई अलामात क्या होती है सोर्थ रोड के गला जो है वो दर्द होना शुरू हो जाता है उसमें उसके साफ खांसी हो जाती है सर दर्द है और साथ रनी एंट स्टफी नोस बैता हुआ नाक, बैती भी नाक होती है या फिर बंद नाक इसके लावा बाड़ी पेन है और फिटीग यानि ठकन का इसास होता है अच्छा यहां आपने जहन में रखना है अभी मैंने कुरोना की सिम्टम्स आपको बताई है तो उसमें मैंने क्या बताया था खुश्क खांसी और उसमें नाक बैने का नहीं बताया बिल्कुल भी तो यही फरक है इन दोनों में कि जब आपको आम तरफे फ्लू होता है तो उसमें नाक बह रही होती है पतला या गाड़ा मवाद निकल रहा होता है खास पर पहले दो तीन दिरों में तो बहुत पतला पानी की तरह का मवाद निकलता है और खांसी जो है वो भी विल्कुल खुश्क नहीं होती उसके साथ भी हलका फुलका थूक या मवाद निकल रहा होता है गले से लेकिन कुरोना में ऐसा नहीं होता प्रिवेंशन इसकी क्या है तो गेट फ्लू वेक्सिन एवरी येर इफ पॉसिबल अगर आपके लिए मुम्किन है तो हर साल फ्लू की वेक्सिनेशन करवाएं ये इसका बेस्ट इलाज है और उस वक्ती तोर पे बुखार फील हो रहा है दर्द हो रहा है तो उसके लिए आपको सब्लीमेंट्स लेर सकते है जी सुडेंट्स ये है हमारा आज का दूसरा टॉपिक जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि आज हम सेशन 13 भी पढ़ेंगे तो ये है प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के बिमारी से बचाओ कैसे अख्तियार किया जा सकता है और बिमारी को ज्यादा से ज्यादा प्हेलने से कैसे रोका जा सकता है उसको कंट्रोल में कैसे रखा जा सकता है तो उसके लिए कुछ परिकाशनी मेयर्ज है पहला है कि हैंडल and prepare food safely कि खुराख को हैंडल करना और उसको तैयार करना वो सफाई से होना चाहिए हिफाज़त से होना चाहिए क्या मतलब है इसका कि खुराख की जतनी चीज़ें आप बाजार से खरीद के लाएंगे वो गोश्ट है, वो सबजी है, वो और चीज़ है, फल है तो उन सब के उपर मुखले बिमारियों के जरा सीम या बेक्टिरिया हो सकते हैं क्योंकि वो मुखले फाथों से होती हुई हम तक पहुचती हैं तो सबसे पहली बार तो यह है कि जो अपने हाथ हैं वो धोने चाहिए, उन सबसी को गोश्ट को जो रौ मीटा आ पला रहे हैं या फल है उनको अचीज़ तरह से दोना चाहिए फिर जो बरतन हैं जिनमें आप खाना बनाना चाह रहे हैं वो आपके साफस उतरे हूं इसी तरह से जो वेज़ेटेबल्स हैं सबसियां हैं उनको आप अचीज़ तरह से वाश करें फिर पकाने के लिए रखें तो यह तमाम चाहिए और अगर आपने फ्रिज में स्टोर करना है तो उसको भी प्रॉपर वे में स्टोर करें धकन देके डबों के अंदर बंद करके खुला खाना प्रिज में ना रखा जाए तो यह खुराग के हवाले से सेफटी मेयर है दूसरा है कि वाश हैंड प्रॉपरली यह हम बार बार सुन रहे हैं कि जी हाथ अच्छी तरह से दूएं हमारा मजब हमें यह सिखाता है कि हम आम तर पे साफ सुतरे रहते हैं दिन में आप होने के लिए इस्तेमाल करें अच्छी तरह से रचा से रचप करके रगड़के उनको मल के फिर धो के निकलते हैं पां करकर के निकलतेactory इसी तरह से नहाते हैं हम दिनमे तब भी इन हारे हाथ साफ हो जाते हैं यानि हाठों के उपर कुछ लगा होना जरूरी नहीं है बार बार हाथ वैसे ही दोने हैं, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपने जिस जगह के उपर हाथ रखा है, हो सकता है, वहाँ वो जरासीन या बैक्टिरिया मौजूद हो, यहां वहाँ पे कोई वाइरस मौजूद हो, तो वो आपके हाथों पे तो चला गया, अलाकि आपको दोना कैसे है, उसका तरीके कार भी, कि आपने अपने हाथों को गीला करना है, उसके बार साबून है, तो वो अची तरह लगानी है, और अगर कुछ और जैसे यूज कर रहे हैं, तो उसको अची तरह से मल के, मलना कितनी देर है, असल में यह मैटर करता है, 20 सेकिंड तक को हथेली को हाग के उपर वाले हिस्से को अच्छी तरह मलने के बाद पिर उनकी उपर पानी बहाना है तो यह हाद दूने का तरीका होगा को यहां है पर यहां पे एक पुईν्emand है के वेंट टो उद बफोर एंड आफ्टर अब जैसे पहले कभ दोने हैं बाद में %. जैसे हम कहना खाते हैं, हम पहले भी दोते हैं और बाद में भी दोते हैं पहले हम इसलिय हैं हमारे हाथ साफ हो जाएं उसे जरासी मँगरा उतर जाएं और अबाद में हम इसलिय है दोते हैं कि खाने की खुश्बूँ, चिकनाई, लृच्छों मगरा का उठीड चास्वेक्ट जो है के लिए भी हाथ दोने चाहिए हाओ टो वाशनेर्स इवन यदि आपको बता दिया कि तरीके कार क्या होगा और यह है कि हाओ वी शुड यूज सैनिटाइजर के अगर आपके पास मानी अवेलेबल नहीं है या आप ऐसी जगापे हैं घर से बाहर हैं तो पिर आपने सैनिटाइजर जो है वो अच्छी क्वालिटी का हो अगर आपके हाथों पे लगा हुआ सैनिटाइजर जो है वो फौरी फौरी दस सेकिंड से भी पहले खुश्क हो जाता है तो इसका मतलब है कि आप दुबारा अपलाई करेंगे उसके उपर मैं इसको दोहरा देती हूँ क सैनिटाइजर आपके लिए काफी नहीं है आपको दूसरी बार अपलाई करना चाहिए ताकि कुछ देर वो नमी आपके हाथों के उपर स्टे करें नेक्स पॉइंट है कि क्लीन कॉमनली यूज सर्फेस के जो आम तोर पे सर्फेस इस्तमाल होती है अब वो आपके घर के कॉलिज में आपके इदारे में चाहिए आप पढ़ते हैं या मलाजमत करते हैं दोनों सूर्तों में वो आपका अगर कॉलिज है तो वो डाइस भी हो सकता है वो आपकी चेर्स भी हो सकती है वो आपकी लैब भी हो सकती है यानि वो तमाम चीज़ें जो कॉमन यूज होती है अभी आपने इस्तेमाल की कुछ दिर बाद कोई और शक्स उसको इस्तेमाल करेगा तो उनकी सता को अच्छी तरह साफ करना चाहिए अब जाहर है अगर कॉलिज में है तो वो मुलाजमीन के जिम्में है और अगर घर में है तो आप किचन की जो स्लैब है उसको अची तरह से साफ करते रहें दर्वाजे के जो हैंडल हैं उनको अची तरह से साफ करें क्योंकि आपको नहीं मालूम कि जब आपसे पहले जो शक्स गुजर के गया घर का मेंबर उसके हाथ कैसे थे जो उन हैंडल को लगे तो उन हैंडल को भी साफ करें और अपने हाथों को भी बाद में दोएं जो सर्फेस कॉमन यूज होती है उसको आप साफ करेंगे बार बार ये कुछ और प्रिकाशनरी मेयर्ज हैं कि काफेस नी इस इंटो आप टीशू और यूर स्लीप कि या तो आप कांसे और चीके टीशू को सामने रखके या अपने बाजू के उपर या निकोनी के अंदर मूँ करके मसला क्या है अगें मैं मजब का हवाला दूँगी कि हमें सिखाया गया है कि जब आपको छींक आए तो आप सामने हाथ रख लें ताके आपके जो थूप के जर्रात हैं वो इतनी तेजी से जो मूँ से निकल रहे होते हैं वो दूसरे शक्स तक या फिजा तक फैलने ना पाएं तो अभी कुरोना के सिल्खते में भी है जो हमें बार-बार समझाया जा रहा है वो यह है कि आप जब चींके या खासें तो आप सामने टीशू रखें या अपनी ओनी के अंदर मूँ करके चींके या खासें ताके जो धूप के जर्रात हैं वो दूर तक ना पहलें बिमारी तो अभी को घर में आपका आपका जो बालों के लिये ब्रश है इवन जैसे हम लोग मस्कारा वगरा खवातिन यूज करती है वह है आपकी लिपस्टिक्स हैं तो इस लिप बाम गरा है यानि इस तरह की चीज़ें आप शेयर ना करें खास्ता आप पर जब बाप पहली अवाइड करें सबसे बड़ी बात यह है कि वैक्सिनेशन अगर हो सकती है तो आप वैक्सिन की तرف जाएं आपने देखा है कि नियूली बॉर्ण बेबी को बीसिगी का इंजेक्शन लगता है इसके लबा कुछ वैक्सिनेशन उसक्त हो जाती है बाद में कुछ बिमारी मुकाबला कर सकें नेक्स है कि अवाई टचिंग वाइल्ड एनिमल्स पेट एनिमल्स को भी ध्यान से आप टच करें उनको डॉक्टर्स के पास ले जाएं उनका मेडिकल चेक अप करवाते रहें और वाइल्ड एनिमल्स को तो बिलकुल भी पूरी एतियात के साथ डबल तो टची ना करें अगर करना भी पड़े तो पूरी एतियात के साथ गलाउस पहन के तोंकि उनके उपर किस किस किसम के जरासी में आप नहीं बता सकते वो तो बाहर से फिरते फिरते किनकिन एरिया से होके आ रहे हैं आपको मालूम नहीं है next and last one stay home when sick ये भी हमें आजकल बार-बार बताया जा रहा है कि आप अपने घर पे रुकें जब lockdown होता है तब हमें ताकीद की जाती है कि घर पे रुकें और हमारे यहां क्या होता है कि हम उन्हीं छोटिों को उवेल करते हुएं, बाजार में चले जाते हैं, शापिंग के लिए या हम पारक्स में चले जाते हैं, उन्जॉयमन के लिए। रिश्टदारों जो आइए, यह बहुत ही गलत हरकत है, असल में यह है कि बिमार होने की सुरत में, आप अपने आपको कुरंटाइन करें एक मखसूस एरियत तक महदूद रखें ताके बीमारी जो है वो दूसरों तक ना पहल सकें तो ये कुछ प्रिवेंशन थी पुछ एतियाती तदाबीर थी जिन से हम बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं जी जो शॉर्ट क्वेस्चन इसमें से आ सकते हैं वो है वाट इस आ मॉस्कीटो वो और वाइरल इंफेक्शन सेकिंड है कि हाओ मैनी टाइप्स ऑफ कम्यूनिकेबल डिजेजिस और जो लॉंग या सब्जेक्टिव क्वेस्चन है वो है राइट आ नोट अन कॉमन कम्यूनिक का दूसरा हिसा है जिनको डर्मल डिजेजिस का जाता है उसको हम नेक्स लेक्शर में इंशालला पढ़ेंगे आज हमने क्या पढ़ा आज हमने पढ़ा कि जो कम्यूनिकेबल डिजेजिस हैं उनकी दो टाइपस हैं कॉमन कम्यूनिकेबल डिजेजिस और डर्मल कम्यूनिके यह से बिमारियां जो हैं आज हमने पढ़ हैं इनके पहलाओ का तरीकार देखा है 싶। बचाव कैसे किया जा सकता हैици क्या illustration क्या हो सकती है तो यह ऐसकती ہے तो तो आका थे सबतरी तैबिर नि Playing वाले से भी आ सकता है तो सवाल ट्विस्ट हो सकता है जवाब यही रहेगा तो हमने प्रिकाशनी मेज़ देखें इन में से यह भी आ सकता है शौर्ट केसिंट की सुरुत में कि दो या तीन प्रिकाशनी मेज़ लिखें और इस तरह से आ सकता है कि दो या तीन बिमारियों के जो common communicable हैं या पूछा जा सकता है कि जी फलाँ बीमारी जो है वो बैक्टिरिया से फैलती है या वाइरस से या किन जबों पे किन हिस्सों पे बाडी पार्स पे अटेक करती है जैसे हमने देखा TB जो है वो लंग्स पे अटेक करती है या पोलियो नर्वस सिस्टम पे अटेक क उलाई